आज की रेसिपी में हम बनाएंगे soft spongy eggless chocolate cake, जिसे हम बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ बहुत सिंपल तरीके से बनाएंगे और बहुत ही सिंपल सा डेकोरेशन है इसका। और हमारा ये cake जो है बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी और चॉकलेटी बनने वाला है। तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो यहाँ पर हमने दो पैकेट ये चॉकलेट बिस्किट लिया है और इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे हम और इसे बारीक ग्राइंड कर लेंगे। आप कोई भी अपने मनपसंद का चॉकलेट बिस्किट ले सकते हैं और इसका अब हम पाउडर तैयार कर लेंगे। तो हमने इसे बारीक पीस लिया है और अब हम इस बॉल में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो इस तरह से इसे बारीक पीस लेना है और ये हमने बड़ा बाउल लिया है और इसमें अब हम cake का बैटर तैयार करेंगे। तो इसमें सबसे पहले डालेंगे two tablespoon cocoa powder, unsweetened cocoa powder लिया है यहाँ पर हमने, और 1 टेबल स्पून Coffee Powder और इसमें 1/3 cup हमने ऑयल लिया है। तो थोड़ा सा ऑयल डाल के पहले इसे मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें पूरा ऑयल डाल देंगे। कोई भी Cooking Oil आप ले सकते हैं। और यहाँ पर हम 1 cup Maida लेंगे, इसे अच्छी तरह से हमने छान लिया है और 1 cup से थोड़ा सा कम पाउडर Sugar हमने यहाँ पर लिया है। और यहाँ पर Baking Powder 1 Tbsp लिया है और Baking Soda half table spoon और 1 pinch हमने यहाँ पर नमक लिया है। इसके बाद हम इसमें हाफ, हाफ cup दही डालेंगे। नॉर्मल दही है ये, ज़्यादा खट्टा दही नहीं लेना है। और इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे बैटर को गीला करने के लिए। और इसमें हम ये बारीक पिसा हुआ जो हमारा बिस्किट है उसे डाल देंगे और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये बैटर का कंसिस्टेंसी इस तरह का रखना है। तो हमारा ये जो बैटर है cake का वो तैयार हो चुका है और इसे अब हम साइड रख देंगे। यहाँ पर हमने 6 इंच का ये cake टिन लिया है और इसे ऑयल से अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे और इसमें हम पैचमेंट पेपर लगा लेंगे। तो इस तरह का हमने 2 टिन तैयार किया है ऑयल से ग्रीस करके और इस बैटर को हम दोनों टिन में डाल करके हम 2 cake बनाएंगे।
तो बैटर को इस तरह से डालकर और इसे हम थोड़ा सा टैप कर लेंगे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा एयर बबल्स हैं वो निकल जाए। और यहाँ पर गैस पर हमने एक कुकर को स्टैंड लगा के प्री हीट होने के लिए रख दिया था। तो हमारा ये कुकर प्री हीट हो चुका है और इसमें हम इस cake के बैटर को डाल देंगे और 40 टू 45 मिनट इसे ढककर पका लेंगे। तो अभी 40 मिनट हो चुके हैं और हम इसे चेक कर लेते हैं। तो हमारा ये cake बनकर तैयार है। इसे हम नाइफ़ की मदद से चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं नाइफ़ बिल्कुल क्लीन आया है। इसका मतलब है हमारा cake बनकर तैयार है और गैस बंद करके अब इसे ठंडा होने देंगे। और जब तक हमारा cake ठंडा हो रहा है हम गनाश तैयार कर लेते हैं। तो ये हमने Dark Chocolate कंपाउंड लिया है और इसे बारीक क्रश कर लिया है हमने। और इसे अब हम मेल्ट करेंगे। तो मेल्ट करने के लिए इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा Fresh Cream और थोड़ा सा Butter डालेंगे और इसे हम मेल्ट कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसे ओवन में रख के मेल्ट करें या फिर डबल बॉयलर मेथड से इसे मेल्ट कर लें। तो हमारा ये चॉकलेट जो है मेल्ट हो चुका है और अब हम इसे थोड़ी देर के लिए इसे फ्रिज में रख देते हैं। और यहाँ पर हमने एक कप Whipping Cream लिया है और इसे अब हम व्हिप कर लेंगे। तो हमने इसे व्हिप कर लिया है अच्छी तरह से और इसे इस चॉकलेट में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हमारा ये चॉकलेटी क्रीम बनकर तैयार है cake को डेकोरेट करने के लिए। तो इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक रखनी है इस तरह से। और अब हम इसे साइड रख देते हैं और हम cake को अब डिमोल्ड कर लेंगे। इसे साइड साइड से नाइफ की मदद से ढीला कर लेंगे ताकि आसानी से ये निकल जाए। और ये हमारा cake बहुत ही आसानी से निकल गया। तो इस तरह का हमने दो cake तैयार किया है। दोनों को हम डिमोल्ड कर लेंगे। तो हमारा ये cake सॉफ्ट स्पॉन्जी बना है। और अब हम इसे डेकोरेट करेंगे। तो सबसे पहले हम शुगर सिरप तैयार करेंगे। तो एक कटोरी में हम एक चम्मच ये हमारा पाउडर शुगर है, इसे डाल लेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर और शुगर सिरप तैयार कर लेंगे। तो हमारा ये शुगर सिरप तैयार है। और अब हम इस cake को मॉइस्ट करेंगे। इसके ऊपर शुगर सिरप लगा के अच्छी तरह से मॉइस्ट कर लेंगे।
cake को यहाँ पर हमने उल्टा रखा है ताकि अच्छे तरह से ये सेट हो सके। हमें दो cake को लगाकर सेट करना है और इसके ऊपर अब हम ये चॉकलेटी क्रीम लगा देंगे और इसके ऊपर दूसरा cake रख देंगे। तो इसे हम सीधा रखेंगे और इसे भी अच्छी तरह से Sugar सिरप से मॉइस्ट कर लेंगे ताकि हमारा जो चॉकलेटी क्रीम है वो अच्छे से इसमें सेट हो सके। और इसके ऊपर भी हम क्रीम लगा के करके और इसे चारों तरफ से अच्छे से कवर कर देंगे और इसे नाइफ़ की मदद से अच्छे से प्लेन कर लेंगे। अगर आपके पास स्पैचुला नहीं है तो आप नाइफ़ की मदद से इसे इस तरह से सेट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। आप देख सकते हैं। तो इसे हमने इसे अच्छे तरह से फिनिशिंग दे दिया है इसका। और बस हमारा ये cake बनकर तैयार है और इसे हम थोड़ा सा और डेकोरेट कर लेंगे। तो थोड़ा सा पहले इसे हम क्लीन कर लेते हैं प्लेट को, साइड साइड जो हमारा क्रीम लग, लगा है उसे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे, ये हमने थोड़ा सा चॉकलेट सिरप बचा कर रखा था और इसे हम उस ऊपर से थोड़ा सा डाल देंगे ताकि देखने में हमारा ये जो cake है और भी ज़्यादा चॉकलेटी और यमी लगे। देख सकते हैं आप। और इसके ऊपर अब हम जो Dark Chocolate कंपाउंड है उसे क्रश करके हमने थोड़ा सा रख लिया था और इसे चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा साइड साइड से डाल देंगे। और फिर हम इसके ऊपर डालेंगे ये चॉकलेट चिप्स। तो ये हमारा अब cake बनकर तैयार है। बहुत ही सिंपल तरीके से हमने इसे डेकोरेट किया है और देखने में बहुत सुंदर लग रहा है हमारा ये cake, देख सकते हैं आप। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और इसे थोड़ी देर के लिए हम फ्रिज में रख देंगे और फ्रिज में रखने के बाद थोड़ी देर बाद इसे हम सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी चॉकलेटी हमारा ये cake बनकर तैयार है। तो उम्मीद करती हूँ आपको हमारा ये रेसिपी ज़रूर पसंद आया होगा। आप भी इसे ट्राई करें और रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video.